Welcome friends हमारे YouTube channel RK Nursing Academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन है सभी पूछे गए क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर में, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। क्वेश्चन को पढ़ें पहले। The population served by a sub centre in plain areas. कहा जा रहा है कि जो प्लेन एरिया हैं अर्थात मैदानी जो क्षेत्र हैं वहाँ पे कितनी जनसंख्या पर एक सब सेंटर होता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा कि पाँच हज़ार की जनसंख्या पर क्या होता है, एक सब सेंटर होता है। मैदानी क्षेत्रों की बात यहाँ पर की जा रही है कि मैदानी क्षेत्र में पाँच हज़ार की जनसंख्या पर एक सब सेंटर होता है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि एक सब सेंटर मैदानी जो सामान्य मैदानी इलाके होते हैं, ठीक है, एक सब सेंटर सामान्य मैदानी मैदानी इलाकों पे पाँच हज़ार की आबादी पर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे जो आदिवासी और जो पिछड़े इलाके होते हैं, आदिवासी और पिछड़े जो इलाके होते हैं वहाँ पे तीन हज़ार की जनसंख्या पर एक सब सेंटर होता है। आदिवासी व पिछड़े इलाकों की बात अगर की जाए तो वहाँ पे तीन हज़ार की आबादी पर एक सब सेंटर होता है और मैदानी क्षेत्र की बात की जाए तो वहाँ पे पाँच हज़ार की जनसंख्या पर एक सब सेंटर होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं, गेस करें। कम्युनिटी हेल्थ सेंटर बताएं, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर। ये कितनी आबादी को कवर करता है? जो आपका कम्युनिटी हेल्थ सेंटर है वो कितनी आबादी को कवर करता है? तो देखिए यहाँ पे आपका जो बी है वो राइट होगा, covers a population of approximately one lakh, लगभग एक लाख की आबादी को कवर करता है। एक जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है, ठीक है, ये एक लाख की आबादी को कवर करता है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं इसकी कि जो आपका सी एच सी है, ठीक है, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जिसे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कहा जाता है, ठीक है, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, ये आपका अस्सी हज़ार, ठीक है, अस्सी हज़ार से लेकर, देखिए हिली एरिया की बात यहाँ पे की गई, तो जो हिली एरिया है वो ठीक है अस्सी हज़ार से लेकर एक लाख बीस हज़ार, ठीक है, वन पॉइंट ट्वेंटी लाख, ठीक है, मतलब एक दशमलव बीस लाख अप्रोक्सीमेटली लगभग की बात अगर करें तो हम एक लाख की आबादी पर, ठीक है, तीस बेड के साथ होता है। यहाँ पे कितने थर्टी बेड होते हैं। कम्युनिटी हेल्थ सेंटर सीएचसी पे अस्सी हज़ार की जो अस्सी हज़ार की आबादी या फिर एक लाख बीस हज़ार, अस्सी हज़ार से एक लाख बीस हज़ार तक की जो आबादी होती है वहाँ पर एक सीएचसी सेंटर होता है और तीस बेड के साथ में, ठीक है, थर्टी बेड के साथ में होता है।
अब यहाँ पे देख लें कि for community block sub district and sub divisional hospital serve as first referral unit F R U, ठीक है, ये फर्स्ट रेफरल यूनिट होता है एफ आर यू का जो पूरा नाम है। कहा जा रहा है कि सामुदायिक ब्लॉक के लिए उप जिला या उप विभागीय अस्पताल प्रथम रेफरल इकाई के रूप में कार्य करता है। ठीक है, प्रथम रेफरल इकाई के रूप में कार्य करता है, मतलब फर्स्ट रेफरल यूनिट के रूप में कार्य करता है, जो आपका सब डिस्ट्रिक्ट हो गया या ब्लॉक लेवल पे, या ब्लॉक लेवल पे हो गया सब डिविजनल, ठीक है, हॉस्पिटल जो होते हैं ये क्या होते हैं, फर्स्ट रेफरल यूनिट के रूप में कार्य करते हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन को पढ़ लें, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। Which of these aims to put people's health in people's hands, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, सिंपल क्वेश्चन है। इनमें से कहा जा रहा है कि किसका उद्देश्य लोगों का स्वास्थ्य लोगों के हाथों में देना है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए ये रूरल हेल्थ मिशन का उद्देश्य है कि जो रूरल हेल्थ मिशन का उद्देश्य है कि people people's health in people's hands, लोगों का स्वास्थ्य लोगों के हाथों में देना है। ये जो टैगलाइन है, जो आपका उद्देश्य है, ये रूरल हेल्थ मिशन का उद्देश्य है। अब आप एक्सप्लेन देख लें। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 1977 में, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 1977 में placing people's health in people hands के प्रिंसिपल पर आधारित एक रूरल हेल्थ स्कीम को लॉन्च किया था। भारत सरकार ने 1977 में लोगों के स्वास्थ्य को लोगों के हाथ में देना अर्थात इस सिद्धांत पर आधारित एक ग्रामीण स्वास्थ्य योजना शुरू की थी। ये 1977 में शुरू की थी भारत सरकार ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को, सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। पूछा जा रहा है world diabetes day celebrated on, बताएं क्या होगा, विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, किस तारीख को मनाया जाता है विश्व मधुमेह दिवस? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पूछा भी जा सकता है, ठीक है, पूछे भी जाते हैं, ठीक है, जो दिवस होते हैं बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। बताएं क्या होगा इसका right answer, world diabetes day is celebrated on. तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, चौदह नवंबर, ठीक है, फोर्टीन नवंबर, चौदह नवंबर को मनाया जाता है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें।
ये रहा एक्सप्लेन आपकी स्क्रीन पर। World diabetes day celebrated on fourteen November, ठीक है, चौदह नवंबर को ये डायबिटीज़, विश्व जो डायबिटीज़ है, मधुमेह दिवस जिसे कहा जाता है, वो मनाया जाता है चौदह नवंबर को। It celebrated to mark the birthday birthday of man who co discovered insulin, जो फ्रेडरिक बैंटिंग, ठीक है, in 1922 along with Charles Best. तो जो फ्रेडरिक बैंटिंग थे, ठीक है, या उस वक्त के जन्मदिन को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है, ठीक है, जिसमें उन्नीस सौ बाईस में चार्ल्स बेस्ट, जो चार्ल्स बेस्ट थे, इनके साथ इंसुलिन जैसे फ्रेडरिक बैंटिंग की खोज की थी, ठीक है। ये फ्रेडरिक बैंटिंग जो थे वैज्ञानिक थे, इन्होंने खोज की थी इस चीज़ की, ठीक है, चार्ल्स बैंटिंग के साथ में मिलकर। और देखिए फ्रेडरिक जो बैंटिंग थे, इनका बहुत बड़ा त्याग है, ठीक है, क्योंकि बचपन से मतलब इनकी एक गर्लफ्रेंड थी जिसे जेनी कहा जाता था, ठीक है, जेनी के नाम से जाना जाता है, जिसे जेनी के नाम से जानते हैं। तो क्या हुआ था कि जब ये डेली एक साथ खेलते थे, ठीक है, ये लगभग इनकी पंद्रह साल की उम्र थी फ्रेडरिक बैंटिंग की, जो एफ बैंटिंग के नाम से जाने जाते हैं, और इनकी जो गर्लफ्रेंड थी जेनी, ठीक है, दोनों साथ में खेलते थे और हमेशा साथ में रहते थे। एक दिन जेनी जो थी वो इनके साथ खेलने नहीं आई, तो इन्हें बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ कि आखिर जेनी को हुआ क्या, जेनी खेलने क्यों नहीं आई। तो एक दिन पूछते पूछते जब उनके घर पहुँचे तो पता चला कि जो जेनी थी वो इस दुनिया से रुखसत हो गई, ठीक है, जेनी की डेथ हो गई। और इनका जब कारण इन्होंने पूछा कि आखिर जेनी को हुआ क्या था, जेनी को किस कारण से जेनी मर गई, तो पता चला कि जेनी को डायबिटीज़ हो गया था, ठीक है, जेनी को डायबिटीज हो गया था, जेनी को मधुमेह हो गया था, इस वजह से जेनी हमें छोड़कर चली गई, हम सबको छोड़कर चली गई, हमारे बीच से चली गई। तो इनको बहुत ही ज़्यादा हर्ट हुआ, बहुत ही ज़्यादा ये डिप्रेशन में रहे कुछ दिन। उसके बाद इन्होंने कसम खाई कि मेरी जेनी तो मर गई या मेरी जेनी तो मुझसे दूर चली गई, बिछड़ गई, बट अब हम दूस, किसी दूसरे की, किसी दूसरे के जेनी को मरने नहीं देंगे, ठीक है। इन्होंने कहा था कि हम किसी दूसरे की जेनी को इंसुलिन अर्थात मधुमेह से मरने नहीं देंगे। तो इन्होंने उसी समय एक दृढ़ संकल्प लिया और अपनी खोज में लग गए और अंत में ये कामयाब भी हुए। तो जो इंसुलिन की खोज का बहुत बड़ा श्रेय है इनका, फ्रेडरिक बैंटिंग का। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा फिर, ठीक है, ये कहानी सुनाने का वक्त नहीं है, ठीक है, लेकिन इंसुलिन की खोज जिन्होंने की, बात आई उनकी, तो इस वजह से हमने आपको थोड़ा सा उनसे संक्षेप में बता दिया, ठीक है, ताकि जानकारी भी आपको होनी चाहिए। चलिए पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से।
International women's day is celebrated on. देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको सभी को पता है तो, और आप आसानी से इन क्वेश्चनों के आंसर दे सकते हैं, ठीक है, बताने की ज़रूरत नहीं होती है, बट आप कमेंट बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा आंसर दिया करें, ठीक है, जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सके। तो बताएं हमें क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। देखिए international women's day celebrated on, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? सभी को पता है कि ये 8 मार्च को मनाया जाता है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, 8 मार्च, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि आखिर क्यों मनाया जाता है, ठीक है। देखिए सबसे पहले महिला दिवस 28 फरवरी 1909 में न्यूयॉर्क में मनाया गया था। सबसे पहले बात की गई है कि ठीक है, सबसे पहले जो महिला दिवस मनाया गया था वो 28 फरवरी 1909 में न्यूयॉर्क में मनाया गया था, ठीक है। ये भी डेट याद रखने के योग्य है कि अगर कभी पूछा जा सकता है क्वेश्चन कि सबसे पहले जो महिला दिवस है वो कब मनाया गया और कहाँ पर मनाया गया था, तो देखिए 28 फरवरी को मनाया गया और 1909 में न्यूयॉर्क में मनाया गया, ठीक। अब बढ़ते हैं हम आगे कि 1910 में, तो 1910 में लुइस जेट्स, ठीक है, लुइस जेट्स ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का प्रस्ताव रखा। अब एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि जो लुइस, लुइस जेट्स थे, इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का प्रस्ताव कब रखा था, या फिर ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि 1910 में जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का प्रस्ताव रखा था वो कौन थे या उनका नाम क्या था, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बट जब प्रथम बार कहा जा रहा है कि प्रथम बार 8 मार्च को, 8 मार्च 1914 को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया, ठीक है, प्रथम बार 8 मार्च 1914 को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया और तब से आज तक 8 मार्च को ही मनाया जा रहा है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो मनाया जा रहा है वो 8 मार्च को ही मनाया जा रहा है। यहाँ पे उसमें क्या होगा, अंतर्राष्ट्रीय दिया होगा, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सबसे पहले महिला दिवस कब मनाया गया तो वहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय नहीं दिया होगा, ठीक है, क्वेश्चन पे अंतर्राष्ट्रीय नहीं होगा आपके। और अगर अंतर्राष्ट्रीय है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया, तो वो आपका 8 मार्च को ही मनाया जाता है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है, इंटरनेशनल जो महिला डे है, ठीक है, वुमेन्स डे, वो 8 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। और ये 1914 से बराबर अभी तक भी अब तक मनाया जा रहा है और आगे भी मनाया जाता रहेगा, ठीक है। लेकिन अगर बात की जाए कि सबसे पहले महिला दिवस कब मनाया गया था, तो ये देखिए सबसे पहले 28 फरवरी को मनाया गया था। कब मनाया गया? 1909 में मनाया गया। अगर बात की जाए कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के प्रस्ताव कब रखा गया, तो ठीक है, पहली तो ये लुई जेट्स ने 1910 में रखा था। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन को पढ़ें फिर आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। आ, अच्छा क्वेश्चन है और सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है, बहुत ही सिंपल है, आसानी से पढ़ के आप आंसर दे सकते हैं क्योंकि आप ये सारे क्वेश्चन पढ़ चुके हैं और समझ लिया आप दोहरा रहे हैं क्वेश्चनों को, ठीक है। तो पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। Which committee is also known as, which committee is also known as the health survey and development committee. आपको बताना है कि किस समिति को स्वास्थ्य सर्वेक्षण एवं विकास समिति के नाम से भी जाना जाता है। वो कौन सी समिति है जिसको स्वास्थ्य सर्वेक्षण एवं विकास समिति के नाम से जाना जाता है? तो आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। देखिए गलत आंसर नहीं देना है, ठीक है, बस ये है कि अगर आपने पढ़ा होगा तो आप अच्छे से राइट आंसर दे पाएंगे। तो देखिए भोर कमेटी थी, ठीक है, ये भोर कमेटी थी जो स्वास्थ्य सर्वेक्षण और विकास समिति के नाम से इनको जाना जाता है, ठीक है। कहता है किस समिति को स्वास्थ्य सर्वेक्षण विकास समिति के नाम से जाना जाता है, तो ये भोर समिति थी, इसी को विकास सर्वेक्षण और स्वास्थ्य स्वास्थ्य सर्वेक्षण और विकास समिति के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि भोर कमेटी को health survey and development committee के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इस देखिए पूछ लिया जाते हैं क्वेश्चन इस तरह इस तरह के, तो आपको हमेशा दिमाग में रखने हैं, ठीक है, अच्छे से पढ़ना है। और इसे भारत सरकार ने 1943 में 1943 में हेल्थ सिस्टम की मौजूदा स्थिति का आकलन करने के लिए, हेल्थ सिस्टम सिस्टम की जो मौजूदा स्थिति है उसका आकलन करने एवं भविष्य में विकास के लिए सिफारिश के लिए इसको बनाया था, जो आपकी भोर कमेटी थी, ठीक है। इस submitted it its famous report in 1946 into four volumes. कहा जा रहा है कि इसने 1946 में चार खंडों में अपनी प्रसिद्ध रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, ठीक है। It submitted its famous report in 1946 into four volumes का चार खंडों में, ठीक है, इन्होंने 1946 में अपनी प्रसिद्ध रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। तो चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा सात नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से और इसके बाद आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं, गेस करें, क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से। देखिए who is chairman of health survey and planning committee. अब आपको बताना है कि स्वास्थ्य सर्वेक्षण एवं योजना समिति का अध्यक्ष कौन है, मतलब कौन था, अब तो कोई और है, ठीक है, बट अभी ये प्रेजेंट की बात नहीं करें यहाँ पे, ठीक है, बहुत पुरानी बातें हैं, ठीक है। स्वास्थ्य सर्वेक्षण एवं योजना समिति का अध्यक्ष कौन है, अभी यहाँ पे अगर बात की जा रही कौन है, ठीक है, ये उन्नीस सौ बासठ की बात की जा रही है, ठीक है, अभी की बात नहीं की जा रही। उस समय जो स्वास्थ्य सर्वेक्षण एवं योजना समिति का जो अध्यक्ष था वो ए एल मुदालियर था, ठीक है, ये अभी की बात नहीं की जा रही है। यहाँ पे हु इज़ नहीं होने को मतलब होना चाहिए था, हु आज था, ठीक है, यहाँ पे हु आज होता, लेकिन क्वेश्चन है किसी तरह से पूछ सकते हैं कन्फ्यूजन करने के लिए आपको कन्फ्यूजन, ठीक है, लेकिन आपको ध्यान देना है कि जो प्लान, ये जो कमेटी बनी थी planning committee, who is the chairman of health survey and planning committee, तो यहाँ प्रेजेंट की बात नहीं है, बहुत पहले की बात हो रही है, ठीक है। आपको ऑप्शन से ही पता चल जाएगा क्योंकि ऑप्शन में जो रखे हैं यहाँ पे प्रेजेंट में भी कोई नहीं है, ठीक है, सब बहुत ही ओल्ड हैं, तो ऑप्शन तो इस वजह से आपको यहाँ पे जो जवाब होगा यहाँ पे हु आज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ए एल मुदालियर होंगे, ऑप्शन ए आपका राइट होगा। कहा जा रहा है कि स्वास्थ्य सर्वेक्षण और योजना समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो ए एल मुदालियर, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं। देखिए ए एल मुदालियर, मुदालियर कमेटी उन्नीस सौ बासठ में, जैसे मैंने बताया था कि उन्नीस सौ बासठ में थे, ठीक है, के चेयरमैन थे, जिसे health survey and planning committee के नाम से भी जानते हैं। A L Mudaliar, Mudaliar committee उन्नीस सौ बासठ के चेयरमैन थे, जिसे health survey and planning committee के नाम से भी जानते हैं, और इसकी नियुक्ति पंचवर्षीय योजनाओं में हेल्थ सेक्टर के विकास के लिए गाइडलाइंस उपलब्ध कराने के लिए की गई थी, ठीक है। तो हम चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ग्रामीण स्तर पर पंचायती राज में सभी होते हैं किसी एक के अलावा। अब आपको बताना है एक को छोड़कर सभी पंचायती राज में होते हैं। देखिए अब अगर बात आ गई कि पंचायती राज की, तो पंचायती राज को भी समझ लेते हैं पहले, ठीक है, कि देखिए संसद में संवैधानिक संशोधन विधेयक पारित करवाने के लिए जो एक ग्रामीण स्तर पर कहा जा रहा है कि पंचायती राज में सभी होते हैं सिवाय किसी एक के अलावा, मतलब एक को छोड़कर। तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं अभी पंचायती राज की, ठीक है, अभी हम सब कुछ छोड़ देते हैं, सिर्फ हम पंचायती राज की बात करते हैं। तो देखिए संसद में संवैधानिक संशोधन विधेयक पारित करवाने के लिए अनेक प्रयास के बाद संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन था, ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम ये उन्नीस सौ बानवे में अंतिम रूप से पारित हुआ था। तिहत्तर कौन संशोधन कौन सा था? तिहत्तरवां संशोधन था, ठीक है, जो अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में अंतिम रूप से पारित हुआ और ये 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हो गया था, ठीक है, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हो गया था। अगर कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन सा वो संशोधन था, तो ये तिहत्तरवां संशोधन था और ये कब लागू हुआ था, या एक अंतिम रूप से कब पारित हुआ था, तो उन्नीस सौ बानवे में पारित हुआ था, लेकिन लागू हुआ था चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से। अब बात करते हैं यहाँ पे ग्रामीण स्तर पर पंचायती राज में सभी होते हैं एक को छोड़कर। तो देखिए पंचायत समिति यहाँ पे ग्रामीण सभा, ग्राम सभा हो गया, ग्राम पंचायत हो गया और आपका न्याय सभा हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे जो पंचायत समिति है, इसको छोड़कर ऑप्शन ए को जो है यहाँ पे पंचायत समिति, इसको छोड़कर बाकी सभी जो दिए गए हैं यहाँ पे ग्राम सभा हो गया, ग्राम पंचायत हो गया, न्याय पंचायत हो गया, ये सभी ग्रामीण स्तर तक लागू होते हैं, ठीक है। जो पंच बाकी जो पंचायती देखिए ग्राम कहा जा रहा है ग्रामीण स्तर पर पंचायती राज में सभी लागू होते हैं। तो ग्रामीण स्तर पर जो बात की गई तो ये सभी ग्रामीण स्तर पर लागू होते हैं। ग्राम सभा ग्रामीण स्तर पर होती है, ग्राम पंचायत भी ग्रामीण स्तर पर होती है, न्याय सभा भी पंचायत जो न्याय पंचायत होती है वो भी ग्रामीण स्तर पर होती है। बट जो आपकी पंचायत समिति है जिला स्तर पर होती है, ठीक है। ऑप्शन ए जो आपका राइट होगा, ठीक है, ये जिला स्तर पर होती है। अब यहाँ पे आप बात कर लें, एक्सप्लेन देख लें कि पंचायत समिति ब्लॉक लेवल, सॉरी वहाँ पे हमने जिला स्तर पर बात कर दी थी, ठीक है, और बाई मिस्टेक हो गया, ठीक है। ये ब्लॉक लेवल पर स्थित होती है, जो पंचायत समिति होती है ब्लॉक लेवल पर होती है, ठीक है। देखिए बहुत सारे गांवों को जोड़कर एक ब्लॉक बनाया जाता है, ठीक है। जो बहुत सारे गांव होते हैं, जैसे किसी किसी के गांव में पचास गांव, किसी किसी मतलब जो जितनी कई ग्राम पंचायतें एक साथ जोड़ी जाती हैं, बहुत सारी ग्राम पंचायतें जोड़कर एक ब्लॉक बनाया जाता है, ठीक है। तो उसी को ब्लॉक लेवल कहा जाता है, ठीक है, ब्लॉक समिति। तो जो ब्लॉक जो ब्लॉक पंचायत, जो पंचायत समिति होती है वो ब्लॉक लेवल पर स्थित होती है, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा बड़े लेवल की होती है। और जिला पंचायत जो होती है वो सिटी लेवल पे होती है, जो जिला पंचायत वगैरह होती है, ठीक है। यहाँ पे पंचायत समिति की बात ये ब्लॉक लेवल पर होती है। ये गांव के स्तर पर ग्राम सभा हो गया, ग्राम पंचायत हो गया और न्याय सभा हो गया, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन को पढ़ लें, क्वेश्चन नंबर नाइन है आपकी स्क्रीन पर, सिंपल क्वेश्चन है। होम विजिट को ऑर्गेनाइज करने का मेन में जो मेन फोकस है वो निम्न पर होता है, बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। होम विजिट को व्यवस्थित करने का मुख्य उद्देश्य या मुख्य फोकस निम्न पर होता है, तो किस पर होता है बताएं, क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, इंस्पेक्शन ऑफ होम एनवायरनमेंट, ठीक है, घर के वातावरण का निरीक्षण, ऑप्शन ए आपका राइट होगा, घर के वातावरण का निरीक्षण। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं कि होम विजिट एक फैमिली नर्स कांटेक्ट होता है। जो होम विजिट होता है वो एक फैमिली नर्स कांटेक्ट होता है। घर का दौरा एक परिवार नर्स के संपर्क में होता है, अगर ये कहें, ठीक है, जो घर का दौरा है वो एक परिवार नर्स से संपर्क होता है, जो आवश्यक नर्सिंग केयर और हेल्थ रिलेटेड एक्टिविटीज़ को प्रोवाइड करने के लिए हेल्थ वर्कर को होम और फैमिली सिचुएशन को एसेस करने के लिए अलाउ करती है।
जिसे नर्सिंग देखभाल और स्वास्थ्य संबंधी गतिविधियों की आवश्यकता होती है ताकि स्वास्थ्य कार्यकर्ता को घर और परिवार की स्थिति का आकलन करने की अनुमति मिल सके। ठीक है, होम विजिट एक फैमिली नर्स कॉन्टैक्ट होता है जो आवश्यक नर्स नर्सिंग केयर और हेल्थ रिलेटेड एक्टिविटीज़ को प्रोवाइड करने के लिए हेल्थ वर्कर को होम और फैमिली सिचुएशन को एसेस करने के लिए अलाउ करती है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से, उसके बाद बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। सिंपल क्वेश्चन है, आपको आंसर देना है। अब आपको ये क्वेश्चन काफ़ी कन्फ्यूजन में भी डाल सकता है। ठीक है, पहले क्वेश्चन को पढ़ लें उसके बाद आंसर दें, इससे आपको कन्फ्यूजन हो सकता है क्योंकि आपने कुछ और ही पढ़ा है, इसमें कुछ और दिया गया है। देखिए, भारत सरकार ने जन्म एवं मृत्यु पंजीकरण कानून उन्नीस सौ उनहत्तर के अनुसार प्रत्येक मृत्यु का पंजीकरण कितने समय में करवाना आवश्यक होता है। देखिए, उन्नीस सौ उनहत्तर की बात की जा रही है, ठीक है, पंजीकरण कानून उन्नीस सौ उनहत्तर की बात की, जन्म और मृत्यु दोनों की बात यहाँ पे की जा रही है उन्नीस सौ उनहत्तर पर। देखिए, लेकिन यहाँ पे आपको कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन में तो शायद एक ही दिया गया है। ठीक है, ऑप्शन में एक ही चीज़ दी, चीज़ दी गई है। ठीक है, तो आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपका बी राइट होगा यहाँ पे सेवन डेज। ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट होगा सेवन डेज। अब यहाँ पे आप देख लें कि आखिर बी क्यों राइट है। ठीक है, तो ये एक्सप्लेन आपकी स्क्रीन पर है, पहले एक्सप्लेन को पढ़ें अच्छे से। ठीक है, कहा जा रहा है कि भारत सरकार ने जन्म एवं मृत्यु रजिस्ट्रेशन एक्ट उन्नीस सौ उनहत्तर को उनहत्तर के अनुसार भारत सरकार ने जन्म एवं मृत्यु रजिस्ट्रेशन एक्ट उन्नीस सौ उनहत्तर के अनुसार मृत्यु का सात दिन, ठीक है, जो मृत्यु है उसका जो प्रमाण पत्र है, इन्होंने कहा उन्नीस सौ उनहत्तर के अनुसार बात की जा रही है कि जो मृत्यु का पंजीकरण है, जो सर्टिफिकेट है, वो सात दिन में तैयार होना चाहिए और जन्म का चौदह दिन। और अगर सात चौदह और सात को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। ठीक है, दिन के अंदर पंजीकरण करवाना अनिवार्य हो गया। कहा जा रहा है कि मतलब जो भारत सरकार के जन्म एवं मृत्यु रजिस्ट्रेशन एक्ट उन्नीस सौ उनहत्तर के अनुसार मृत्यु का सात दिन में और जन्म का चौदह दिन के अंदर पंजीकरण करवाना अनिवार्य होता है। अब इसमें संशोधन किया गया, अमेंडमेंट किया गया करके जो सभी डेथ व बर्थ को 21 दिन के अंदर रजिस्टर कराने को कंपलसरी कर दिया गया। ठीक है, अब वो सात दिन और चौदह दिन को बिल्कुल हटाकर इन्होंने 21 दिन का समय दिया कि 21 दिन के अंदर अंदर वो चाहे बर्थ हो और चाहे डेथ हो, दोनों को रजिस्टर कराना अनिवार्य कर दिया गया ट्वेंटी वन डेज़ में। तो ठीक है, अब समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन, तो क्योंकि वहाँ पे आपको कन्फ्यूजन पैदा हो रहा होगा कि, कि सात दिन में इसमें जो ऑप्शन दिए गए हैं गलत दिए गए हैं। ठीक है, लेकिन वो उन्नीस सौ उनहत्तर के अनुसार बात की गई थी। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये।
ये तो आप देखकर ही आंसर दे सकते हैं, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है। आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन सी ड्रग को प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में प्रेस्क्राइब करना, प्रेस्क्राइब जो प्रेस्क्राइब करना चाहिए, बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। निम्न में से कौन सी जो दवा है वो प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, ठीक है, फर्स्ट तिमाही जो पहली तिमाही होती है उसमें प्रेस्क्राइब करना चाहिए। तो देखिए सभी को पता है कि जो फॉलिक एसिड है, ठीक है, फॉलिक एसिड को क्या करना है, जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है, पहली तिमाही होती है, उसमें फॉलिक एसिड को प्रिस्क्राइब करना चाहिए। ठीक है, अब इसको फॉलिक एसिड को क्यों प्रिस्क्राइब करना चाहिए, तो देखिए एक फॉलिक एसिड क्या करती है कि जो भ्रूण होता है, जो बच्चा होता है, उसको रोक कर रखती है। ठीक है, जो काम प्रोजेस्ट्रॉन करता है, ठीक है, जो काम प्रोजेस्ट्रॉन करता है वही काम ये फॉलिक एसिड भी करती है कि बच्चे को रोक कर रखती है। और ये जो आपकी मतली और उल्टी वगैरह होती है, आपको वोमिटिंग होती है, नौसिया वगैरह, ठीक है, नौसिया वोमिटिंग के कारण क्या होता है, आयरन को पहली जो तिमाही होती है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है, उसमें प्रिस्क्राइब नहीं करना चाहिए। जो आपकी आयरन है इसको प्रिस्क्राइब नहीं करना चाहिए फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, क्योंकि उसमें क्या होता है, मतली वगैरह होती हैं और आपको वोमिटिंग, उल्टी और आपको बेहोशी भी होती है, कभी कभी चक्कर भी आते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि आयरन वगैरह की जो टेबलेट्स होती हैं फर्स्ट ट्राइमेस्टर में प्रिस्क्राइब नहीं करना है आपको, केवल और केवल फॉलिक एसिड प्रिस्क्राइब करना है। तो चलिए हम इसका एक्सप्लेन देखते हैं। देखिए नौसिया एंड वोमिटिंग करने के कारण आयरन को फर्स्ट ट्राइमेस्टर में प्रिस्क्राइब नहीं करना चाहिए, जिसे मैंने अभी बताया आपको, इसलिए इस समय केवल फॉलिक एसिड ही देना चाहिए। ठीक है, तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपकी स्क्रीन पर, बारह नंबर क्वेश्चन है। पढ़े क्वेश्चन को अच्छे से, बारह नंबर क्वेश्चन को पढ़ें, उसके बाद आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं, गेस करें अच्छे से। क्वेश्चन को पहले पढ़ लें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। Daily calcium requirement of a lactating mothers, बताएं यहाँ पे क्या राइट होगा। कहा जा रहा है कि स्तनपान कराने वाली जो माँ होती है उसको दैनिक कैल्शियम की आवश्यकता कितनी होती है, डेली की जो कैल्शियम की आवश्यकता होती है वो कितनी होती है। एक दूध पिलाने वाली जो माँ है, ठीक है, स्तनपान कराने वाली माता के लिए डेली की जो रिक्वायरमेंट है कैल्शियम की वो कितनी होनी चाहिए पर डे के हिसाब से। Daily calcium requirement of a lactating mothers, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी आपका राइट होगा, 1200 milligram per day, 1200 milligram per day, option C यहाँ पे आपका राइट होगा। अब आप इसे एक्सप्लेन देख लें।
कि प्रतिदिन जो लैक्टेटिंग मदर है, ठीक है, दूध पिलाने वाली माँ है अर्थात स्तनपान कराने वाली माँ है, उसमें 1500 मिलीग्राम, ठीक है, लैक्टेटिंग जो लैक्टेटिंग मदर है पर डे 1500 मिलीग्राम, प्रेग्नेंट वुमेन में 1000 से 1500 मिलीग्राम जो प्रेग्नेंट मदर्स होती हैं, ठीक है, कहा जा रहा है कि प्रतिदिन स्तनपान कराने वाली माँ को 1500 मिलीग्राम कैल्शियम की आवश्यकता होती है, गर्भवती महिलाओं को 1000 से 1500 मिलीग्राम आवश्यकता होती है। और स्तनपान ना कराने वाली जो महिलाएं होती हैं और जो गैर गर्भवती होती हैं, जो गर्भवती भी नहीं होती हैं, उन माओं के लिए बात की जा रही है, उन माओं के लिए कहा जा रहा है कि जो नॉन लैक्टेटिंग और नॉन प्रेग्नेंट मदर्स, उनके लिए 500 मिलीग्राम 500 मिलीग्राम कैल्शियम की आवश्यकता होती है पर डे की, ठीक है, डेली की। तो चलिए हमारा लास्ट क्वेश्चन है थर्टीन नंबर क्वेश्चन को पढ़ लें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। सिंपल क्वेश्चन है, थर्टीन नंबर जो क्वेश्चन है सिंपल क्वेश्चन है, आपको आंसर आसानी से आप इसका आंसर दे सकेंगे। तो क्वेश्चन को पहले पढ़ लें कि प्रेग्नेंट वुमेन द्वारा कौन से विटामिन के अपर्याप्त इंटेक से न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट हो सकता है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट हो सकता है। गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। प्रेग्नेंट वुमेन द्वारा कौन से विटामिन के अपर्याप्त इंटेक से न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट हो सकता है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा फोलिक एसिड, ठीक है, फोलिक एसिड, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा फोलिक एसिड। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें। देखिए प्रेगनेंसी के दौरान फोलिक एसिड जिसे विटामिन बी नाइन कहा जाता है, ठीक है, फोलिक एसिड को ही विटामिन बी नाइन के नाम से जानते हैं, की कमी के कारण न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट हो जाता है, ठीक है। Neural tube defect spina bifida, spina bifida. देखिए जो स्पाइना बिफिडा होता है ये क्या होता है कि जब मस्तिष्क में जो तंत्रिका जो आपकी ट्यूब होती है, तंत्रिका ट्यूब पूरी तरह से विकास या विकसित नहीं हो पाती है तो इंसेफेली अर्थात मस्तिष्क और खोपड़ी का हिस्सा नहीं बन पाता है, या फिर इंसेफेलो इंसेफेलोसिस, ठीक है, इंसेफेलोसिस अर्थात खोपड़ी तथा थैली का बाहर निकलना होता है। यदि अगर बात की जाए तंत्रिका ट्यूब की रीढ़ की हड्डी का खंड जो जब पूरी तरह से फोल्ड और बंद नहीं होता तो क्या होता है, रीढ़ में एक छिद्र हो जाता है, ठीक है, इसी को स्पाइना बिफिडा कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पे जो आपको माइक्रो एंसेफेली व ओरोफेशियल क्लेफ्ट हो जाते हैं। अब यहाँ पे ओरोफेशियल क्लेफ्ट क्या होते हैं, कभी आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे जन्म से ही उनके होंठ कटे होते हैं, ठीक है, उनके जन्म से उनके होंठ कटे होते हैं तो उनको सर्जरी के माध्यम से क्या होता है, उनके होंठों को भरा जाता है, ठीक है, सही किया जाता है, तो इन्हीं को ओरोफेशियल क्लेफ्ट कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे आप नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं कि इसलिए वुमेन्स जो वुमेन्स होती है इसलिए वुमेंस को प्रेगनेंसी के फोर वीक पहले से, इसलिए महिला जो वो प्रेगनेंसी महिला को प्रेगनेंसी के चार सप्ताह पहले से प्रेगनेंसी के बारह सप्ताह तक प्रतिदिन 400 से 500 माइक्रोग्राम 400 से 500 माइक्रोग्राम फोलिक एसिड लेना चाहिए। ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा कि फोलिक एसिड की कितनी ज़्यादा आवश्यकता होती है, कितना ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है और कितना ज़्यादा लाभदायक है ये आपके लिए प्रेगनेंसी के दौरान। ठीक है, फोलिक एसिड बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है आपको प्रेगनेंसी के दौरान, बहुत सारी समस्याओं का समाधान करती है फोलिक एसिड। ठीक है, देखिए यहाँ पे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट हो जाता है जिसे स्पाइना बिफिडा कहा जाता है, माइक्रोएंसेफेली और ओरोफेशियल क्लेफ्ट भी हो जाते हैं। तो ये सभी होते किस वजह से हैं? फोलिक के जो आपका फोलिक एसिड है इसी की कमी के कारण ऐसा होता है। ठीक है, बी नाइन की कमी के कारण ऐसा होता है। ठीक है, मैंने अभी बताया स्पाइना बिफिडा। ठीक है, रीढ़ की हड्डी में छेद सा हो जाता है, रीढ़ की जो हड्डी होती है उसमें एक छिद्र हो जाता है पीछे राइट बैक में, और ये जिसे स्पाइना बिफिडा कहा जाता है, जिसे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट कहा जाता है। ठीक है, माइक्रोएंसेफेली हो जाता है, ओरोफेशियल क्लेफ्ट हो जाते हैं, तो ये सभी विटामिन बी नाइन की कमी से होता है। तो ये हमारा फ्रेंड्स लास्ट क्वेश्चन था। तो हम फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।